सातपुते जी, आपने भी कोई स्टॉक आइडेंटिफाई किया हुआ है स्पेस से?
हर्षदा जी देखिए, मेरे हिसाब से जो छोटे बैंक की बात की थी अनुज जी ने, वहां पे मेरी नजर रहेगी बैंक ऑफ इंडिया देखिए आप, जम्मू कश्मीर बैंक देखिए, यूनियन बैंक देखिए, मुझे लगता है इसका जो स्ट्रक्चर है वो अच्छा है। तो अगर आपको एक चुनना है तो then you can go with the Bank of India. Bank of India 88, 89 के आसपास का इसका कल का क्लोज था, it is trading well about 10 20 DMA, तो ये बाय बनेगा। तो जो भी डिप मिले उसमें बाय करें 84 के स्टॉप लॉस के साथ। मेरे हिसाब से इसका जो रिसेंट हाई था 100 के आसपास का, वो एक बार के लिए फिर से रिटेस्ट हो सकता है। तो it's a buy in Bank of India.
चलिए buy in Bank of India. अब एक काम करते हैं और बाकी के स्टॉक्स इन न्यूज़ के लिए वापस चलते हैं सुमित के पास। सुमित, और क्या रेडार पर?
देखिए, बाकी न्यूज़ फ्लोज के लिहाज से अगर देखा जाए तो एक पंजाब एंड सिंध बैंक, इतने सारे बैंक्स की बात हो रही है तो उसको भी आप पहले ध्यान में रखिएगा। 30 तारीख को एक बोर्ड बैठक है जिसमें करीब 250 करोड़ रुपए जुटाने को लेकर बोर्ड फैसला ले सकता है। तो ये क्रूशियल बोर्ड मीटिंग रहेगी, इस लिहाज से आप पंजाब एंड सिंध बैंक पर नजर रखेंगे। रेल विकास निगम लिमिटेड कंपनी को एक यूटीएफ हार्बर प्रोजेक्ट जो कि मालदीव्स में है, ये करीब करीब 1544 या 1545 करोड़ रुपए के आसपास का ये प्रोजेक्ट है जिसके लिए कंपनी ने इनको चुना है, लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस कंपनी को मिला है। तो आरवीएनएल इस लिहाज से भी आज आप ध्यान में रखेंगे, मालदीव्स में प्रोजेक्ट को कंपनी एग्जीक्यूट करेगी। इसके अलावा इंडिया पेस्टिसाइड जहां पर कंपनी की सब्सिडरी है शैल्विस स्पेशलिटीज, उनको एक इन्वायरमेंटल क्लियरेंस मिला है। ये एग्रोकेमिकल और इंटरमीडियरीज प्रोजेक्ट लगाने के लिए, एपीआर प्रोजेक्ट लगाने के लिए, जो कि हमीरपुर उत्तर प्रदेश में कंपनी ये प्रोजेक्ट लगाने वाली है। तो इंडिया पेस्टिसाइड आमतौर पर चर्चा कम होती है, लेकिन इस पर भी आप नजर रख सकते हैं, यूनिट को कंपनी की इन्वायरमेंट क्लियरेंस मिला है। कुछ एक रेडिएंट कैश मैनेजमेंट, इसका आईपीओ खुला था लेकिन आईपीओ सब्सक्राइब पूरा नहीं हो पाया, करीब करीब तिरपन परसेंट ये आईपीओ सब्सक्राइब हुआ है। क्लोजिंग डे तक आते आते क्यूआईबी पोर्शन करीब एक गुना सब्सक्राइब हुआ, जबकि नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हिस्सा जो है वो छियासठ परसेंट सब्सक्राइब हुआ, रिटेल पोर्शन करीब इक्कीस परसेंट सब्सक्राइब हुआ। तो साल के अंत तक आते आते एक ऐसा आईपीओ जहां पर सब्सक्रिप्शन के आंकड़े पूरे नहीं आते हुए दिखाई पड़े, तो उस लिहाज से आप इसके ऊपर नजर रखेंगे। आ, इसके अलावा कुछ और न्यूज़ फ्लोज में एक टीटागढ़ वैगन, जहां पे promoter group Titagarh logistic infrastructure ने करीब करीब 2 लाख शेयर खरीदे हैं। ये दिसंबर 22 को इन्होंने एक नोटिफिकेशन दिया कि 22 दिसंबर को इन्होंने हिस्सेदारी खरीदी है। बजाज फिनसर्व, जहां पे जमुना लाल सन्स ने करीब साढ़े छह लाख शेयर खरीदे हैं, ये ऋषभ फैमिली ट्रस्ट ने बेचा है साढ़े पंद्रह सौ रुपए के दाम पर, और वहीं पर इन्होंने स्टेक खरीदा, तो उसके लिहाज से भी आप नजर रखेंगे। तो ये कुछ फंड एक्शन है जो भी आप ध्यान दे सकते हैं।
ओके, तो ये कुछ फंड एक्शन जहां पर आज रेडार पर आ, रहना चाहिए, लेकिन इन, इन्हीं कुछ काउंटर्स में से कुछ स्टॉक्स की एक बात कर लेते हैं। आरवीएनएल, और ये एक ट्रेड है जहां पर हमें याद होगा आ, ये मार्केट करेक्ट होने से पहले रेलवे काउंटर्स की खूब चर्चा हो रही थी और आरवीएनएल एक स्ट्रॉन्ग परफॉर्मर साबित हुआ था। ये यूटीएफ हार्बर प्रोजेक्ट दरअसल मालदीव्स के लिए इंपॉर्टेंट है और भारतीय कंपनी के हाथ लगना और भी जरूरी, क्योंकि मालदीव्स में बड़े पैमाने पर चाइनीज इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनियां काम करती हुई दिखाई दे रही हैं और ये मालदीवियन और भारत रिलेशंस के लिए एक बड़ी पहल है। और इस लोकेशन की भी खासियत यह है क्योंकि ये माले जो कंपनी का कैपिटल का कंट्री का कैपिटल है उसके काफी करीब है, तो जो भी आवाजाही होती है कोस्ट गार्ड को एक अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी मिलती है उन सब पर नजर रखने के लिए। चार्ट के लिए गावा साहब पहले आरवीएनएल का आप राय दीजिए और फिर इस तरह के प्रोजेक्ट्स के क्या मायने रहेंगे गोइंग फॉरवर्ड, मयूरेश से भी मैं पूछूंगी, लेकिन गावा साहब RVNL is it a stock to buy?
I would say wait, because दो दिन से हमने एक सर्किट देखा है आरवीएनएल में ऑन द लोअर साइड, और हो सकता है यहाँ पर जो कल है शायद संभल गया, लेकिन ये करेक्टिव मोड पर है, करेक्शन थोड़ा बढ़ भी सकता है। जो best place to buy RVNL मेरे ख्याल से वो रहेगा 55 के आसपास, 50 और 55 के जोन पे मिलता है तो जरूर खरीदना जाएगा फॉर अ फ्रेश अपमूव। अब अपमूव तो मिला है, काफी अच्छा अपमूव मिला है, उसके बाद करेक्टिव फेज है, let corrective phase play out out. एक बार वो हो जाएगा फिर मेरे ख्याल से अपमूव फिर शुरू हो जाएगा आरवीएनएल में, या फिर 66 पार कर ले, वो एक सेफ बेट बन जाएगा, हम कहेंगे यस कंफर्मेशन मिल गया।
बता दें कि Moneycontrol पर दिए गए विचार Experts के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को Moneycontrol की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।